हेलो दोस्तो आप सबका स्वागत रिए उनिक लव्टिप्स चैनल पर और अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को और बेल आइकन को भी ओल पर कर दो और अगर आपको मेरे साथ परसनली कॉल पर बात करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करो वहाँ पर आपको सारे कॉलिंग से डिलेटेड डिटेल्स मिल जाएंगे और यह एक पेट कॉल होगा और कॉलिंग के चार्जर भी मैं वहाँ पर बता दूंगी और इंस इतने आपको मिलता था और ऐसा क्यों हो रहा है इसकी जो वजह हो क्या है इसकी सिर्फ एक ही वजह है कि आपके पार्टनर को लेकर ही सोचते हो आपके जो खुद की लाइफ है आप भी एक इंसान हो आपके लाइफ में भी बहुत सारे important person है या फिर important बहुत सारे काम है आप उन सारी चीजों को आपके partner के लिए ignore करते हो आपने सारी चीजों को ignore कर दिया किसके लिए आपके partner के लिए और आपके partner नहीं आपको एक दिन ignore कर दिया क्यों क्योंकि ऐसे लोगों के साथ कोई रहना नहीं पसंद करता है मेरे दोस्त जिसके लिए न अपने life की हर चीज की कोई priority नहीं होती मतलब हर चीज आप उसके लिए गवा सकते हो ऐसे हो गए हो अभी आप लेकिन जब वो आपके साथ relationship में आया था ना या आई थी तब आप एक अलग person थे आप एक अलग इनसान थे जिसके life में काम की भी value थी ठीक है मम्मी पापा की या फिर अपने family की ठीक है अपने दोस्तों की सारे चीजे जो थी आपके life में एक balance था उसमें लेकिन अभी क्या हुआ है पूरा जो balance है वो आपने खुदी खड़ाब करके रख दिया है आपके life में अभी लगता है सिर्फ वो एक ही इनसान है जिसका नाम है आपका partner चाहे वो आपकी girlfriend हो या आपका boyfriend जो भी है ठीक है तो उसी को आप इनसान समझते हो उसी को आपने भगवान इनसान से आपने उसको भगवान बना दिया है और इसी वज़़े से आप इतना ज़्यादा दुख में हो इसी वज़े से आपको इतना तकलीफ होता है तो ऐसे में क्या करना सही है आपको सिर्फ एक ही चीज करना है अगर आप कर सकते हो तो जो लोग अपने emotion पर control कर सकते है न वोही लोग इस video को समझ सकते है ठीक है मेरे दोस्थ तो emotion पर आपको control करना है कैसे emotion पर control करना है अप सोचोगे कि कैसे करें मतलब एक attachment बन जाती है न त तो attachment बन जाती है, सब समझते हैं हम, लेकिन आपको अपनी feelings ज्यादा show नहीं करनी है उस इनसान को, call नहीं कर रहा है, message नहीं कर रही है, ठीक है, नहीं कर रही है, नहीं कर रही है, तो नहीं कर रही है, मैं खाना खाऊंगा, मैं अपना काम करूंगा, या करूंगी, ठीक है, लेना कि आप सही हो और अगर आपकी सुख आपकी दुख सब कुछ एक इनसान की उपर डिपेंड है कि वो अगर कॉल करेगा तो मैं खाना खाऊंगा वो अगर मैसेज में I love you बोलेगी तो मेरा दिल बहुत खुश है आज तो ऐसे नहीं होता मेरे दोस्ट आप तो उसके हाथ के खिलोने बन गए हो आपके पार्टनर के हाथ के तो ऐसे किसी के हाथ के खिलोने अगर बनते रहोगे या फिर बन जाओगे तो उसको जब मर्जी उसके मर्जी से आपको चलना होगा वो जैसा मर्जी आपको नचाएगा या नचाएगी ठीक है तो ऐसा मत करो अपनी लाइफ को ऐसे बरबाद मत करो और ऐसे ही आप एक टाइम के बाद डिप्टेशन में जाते हो, हाथ काट लेते हो पता नहीं क्या क्या कर लेते हो तो ऐसा बेवकूफी वाली काम तो कभी सोचना भी मत करने के लिए ठीक है तो सेल्फ कंट्रोल इस दा की, तो आपको अपने खुद पे कंट्रोल करना है, अपनी इमोशन को जाहिर नहीं होने देना है अपने पार्टनर के आगे अपनी इमोशन को नहीं दिखाना है, मेरे दोस्त क्योंकि वहाँ पे ही इमोशन दिखाना चाहिए, जहाँ पे उस चीज़ का कदर हो जहाँ पे आपका पार्टनर आपको कदर ही नहीं करता, आपकी फिलिंग्स की कोई कंट्रोली नहीं किया है, और हद से ज़ादा अपने इमोशन को शो कर दिया उस इंसान के आगे, और इसी वज़े से वो जो इंसान है ना जो आपका पार्टनर है, वो अभी आपको ग्रांटेट लेता है या फिर आपको ignore करता है, क्यूँकि उसको पता है कि आप उसके बीना नहीं रह सकते हो क्यूंकि आपने उसको क्या किया है ना, अपने life का जो remote control है ना, उसके हात में दे दिया है कि ये लो, मेरा control आपके पास में है, आप जैसे मर्जी मुझे चला सकते हो, तो यह क्यों किया है आपने, ऐसे करोगे तो कोई भी इंसान आपको न चाहेगा ना, अपने मर्जी से, तो ऐसा मत करो, अपना कंट्रोल अपने हाथ में रखो, ज्यादा फीलिंग्स शो करने की जरूरत ही नहीं है, अगर अपका पार्टनर कॉल करता है, तो ठी ठीक है, ऐसा attitude रखना है आपको, कि कॉल आए तो भी ठीक है, कॉल ना आए तो भी ठीक है, मैसेज करे तो भी ठीक है, मैसेज ना आए तो भी ठीक है, लेकिन किसी के सामने भीक नहीं मांगना है, कि प्लीज यार कॉल कर ले, प्लीज मैसेज कर ले, ठीक है, अई होप आप सम message करना जरूरी समझेगा वो definitely आपको time देना भी जरूरी समझेगा लेकिन आप क्या करते हो आप उसके सामने हाथ फैला के भीक मांगते हो कि मुझे से बात कर लो मुझे time दे दो तो ऐसा मत करो अगर आप खुद ही अपना value नहीं करोगे तो कोई भी दुनिया में आपकी value नहीं करेगा मेरे दोस I hope दोस्तो आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज जार वीडियो को एक like जरूर करना और चैनल को भी subscribe करना अगर चैनल पे नए हो और जितना हो जगे वीडियो को share कर देना Thank you